झारखंड के JPSC, JSSC या फिर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों और साथ ही साथ झारखंड बोर्ड के क्लास 9, 10, 11, 12 के छात्रों और सीबीएसई बोर्ड के भी जितने भी झारखंड के छात्र हैं, आप सभी का स्वागत है आपके अपने स्टडी 24 झारखंड यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आपके जीवन से जुड़े हुए स्थानीय नीति और झारखंड नियोजन नीति को लेकर के आज तीन महत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट आए हैं, जो यहाँ पर हम लोग स्क्रीन में देख रहे हैं। ये पहला लेटेस्ट अपडेट है कि कल आपके स्थानीय नीति और आपके झारखंड नियोजन नीति को लेकर के कांग्रेस के मंत्रियों और विधायकों ने मंथन किया और उसमें कुछ निर्णय लिए गए हैं। और साथ ही साथ अगला जो हम लोग देखते हैं, जो लेटेस्ट अपडेट यहाँ स्क्रीन में भी आप लोग देख पा रहे होंगे कि झारखंड बिना नियोजन नीति नियुक्ति का रास्ता साफ नहीं होगा। झारखंड के मुख्यमंत्री ने झारखंड के जितने भी खाली पद हैं उसको भरने के आदेश जारी किए हैं। तो उसके बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है कि बिना नीति नीति नियुक्ति का रास्ता साफ नहीं होगा और राज्य गठन के बाद से ही फंसता रहा है पेंच। और इसके बाद जो हम लोग मोटे मोटे अक्षरों में देख रहे हैं कि उलझती रही नियोजन नीति, एक बार बनी विवादों में रही, रद्द हुई, अब सुलझाना सरकार की बड़ी चुनौती। तो ये दो लेटेस्ट अपडेट हैं। और इसके बाद तीसरा जो अपडेट है वो शिक्षक नियुक्ति को लेकर के है। यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं कि शिक्षक नियुक्ति मामले में सरकार से मांगा जवाब हाई कोर्ट ने। तो आज ये आपके जीवन से जुड़ा हुआ तीन महत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट हैं। और इसमें जो हम लोग सबसे पहले देख रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के विधायकों ने नियोजन नीति व पिछड़ों के आरक्षण पर किया मंथन। तो ये जो मंथन किया गया कल झारखंड के जितने भी कांग्रेस पार्टी के विधायक और मंत्री हैं, उन लोगों ने कांग्रेस के आलमगीर आलम के नेतृत्व में मीटिंग किया और उस मीटिंग में उन्हों उन नेताओं ने चर्चा परिचर्चा की कि झारखंड सरकार को बने हुए जो वर्तमान झारखंड सरकार है, कांग्रेस और जेएमएम की सरकार, इसको बने हुए लगभग दो वर्ष होने को है, लेकिन झारखंड के युवाओं को अब तक नौकरी नहीं दिया जा सका है। यहाँ के जितने भी, चाहे वे पंचायत सचिव के अभ्यर्थी हों या फिर कांस्टेबल हों, एक्साइज वाले हों या फिर स्पेशल ब्रांच वाले हों या फिर JPSC वाले हैं, और भी बहुत सारे पद हैं सीजीएल वगैरह का, तो उन सभी अभ्यर्थियों का फॉर्म भी भरा जा चुका है, लेकिन अब तक नियुक्ति नहीं हुई है। बहुत सारे अभ्यर्थियों का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, मेरिट लिस्ट भी बन गया है, लेकिन उसके रिजल्ट का भी प्रकाशन नहीं हो पाया है, जिसके कारण झारखंड के जितने भी अभ्यर्थी हैं जो इन प्रतियोगी परीक्षाओं में बैठे थे, उनका रिजल्ट अभी तक प्रकाशित नहीं किया गया है।
साथ ही साथ इस मीटिंग में जो चर्चा हुई कि झारखंड के जितने भी पारा टीचर हैं टेट पास, तो उनके नियुक्ति को लेकर के भी कुछ किया जाए, वो भी इस मीटिंग में चर्चा की गई थी। तो दोस्तों, आपके जो प्रश्न हैं आपके जीवन से जुड़े हुए स्थानीय नीति और नियोजन नीति को लेकर के झारखंड में अभी मामला बहुत ही गर्म है और झारखंड के युवाओं ने जो ट्रेंड किया है ट्वीट के माध्यम से, उसका असर साफ-साफ दिख रहा है। आगे जो हम लोग देखते हैं, जो यहाँ पर हम लोग स्क्रीन में देखें जो दूसरा लेटेस्ट अपडेट है, और इसमें जो दिया है कि झारखंड बिना नीति नियुक्ति का रास्ता साफ नहीं होगा, जब तक नियोजन नीति नहीं बनेगी तब तक नियुक्ति का रास्ता साफ नहीं होगा। इसके बाद राज्य गठन के बाद से ही फंसता रहा है पेंच। जब से 2000 में राज्य का गठन हुआ और जितनी भी नियुक्तियां आई, बाबूलाल मरांडी से लेकर के फिलहाल हेमंत सोरेन तक, सभी नियुक्तियों पर पेंच फंसता रहा है। आगे जो हम लोग देखते हैं कि उलझती रही नियोजन नीति और एक बार बनी विवादों में उलझी, अब सुलझाना सरकार की बड़ी चुनौती। तो दोस्तों, यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं इस न्यूज़पेपर में जो प्रकाशित हुआ है, इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि कब कौन सी सरकार में नियोजन नीति को लेकर के क्या-क्या पेंच फंसा और इस पर किस तरह से नियुक्तियों को रद्द किया गया। और अभी भी बहुत सारे प्रतियोगिता परीक्षाओं के अभ्यर्थी अपने नियुक्ति को लेकर के इंतजार कर रहे हैं। यहाँ पर जो हम लोग देख रहे हैं, जो हेडलाइन के नीचे दिया हुआ है कि रघुबर सरकार ने तेरह अनुसूचित व ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों के लिए अलग-अलग नीति बना दी थी। ये हम लोग भी जान रहे हैं, तेरह और ग्यारह के फॉर्मूले के आधार पर अलग-अलग नियोजन नीति बनी थी। कुछ राज्य में ऐसा था कि सिर्फ झारखंड के अभ्यर्थी ही नियुक्ति प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं और कुछ ऐसे भी जिले थे जो पूरे पूरे ऑल इंडिया के लिए उसके दरवाजे खोल दिए गए थे कि, कि कोई भी आओ और वहां पर नियुक्ति प्रक्रिया में भाग लो और नियुक्त हो जाओ। तो ये फॉर्मूला आया था और इसमें जो कहा गया है कि कोर्ट में मामला फंस गया। जो रघुवर सरकार ने जो नियोजन नीति बनाई थी वह कोर्ट में फंसा। और हम लोग ये भी जान रहे हैं कि 21 सितंबर 2020 को नियोजन नीति को झारखंड हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया और उस रद्द करने की प्रक्रिया के कारण झारखंड के चाहे वे पंचायत सचिव के अभ्यर्थी हों, कांस्टेबल हों या फिर जे टेट के अभ्यर्थी हों या फिर आप देखें कि एक्साइज वाले या फिर स्पेशल ब्रांच वाले हों, सीजीएल के छात्र हों, तो सभी लोगों के नियुक्ति पर प्रश्न चिन्ह या फिर ग्रहण लग गया, जिसके कारण अब तक उन अभ्यर्थियों को पूरा एकदम कहा जाए तो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसके बाद आगे जो हम लोग देखते हैं, इसी में जो दिया हुआ है कि एक मिनट, इसमें जो दिया हुआ है कि 11 अनुसूचित जिला में तृतीय व चतुर्थ वर्ग की नौकरियों को स्थानीय के लिए रिजर्व कर दिया, लेकिन 11 जिलों में स्थानीय की बाध्यता नहीं थी, फलतः नियुक्ति कोर्ट में फंस गया, जो अभी अभी हमने चर्चा किया। आगे है कि दो अलग अलग नीति का विरोध हुआ तो बाद में कमेटी बनाई गई। जब 11 और 13 का फैसला लिया गया, नियोजन नीति बनी, तो इस पर विवाद हुआ तो कमेटी बनी थी। और हालांकि कमेटी के अनुशंसा के बाद सभी जिलों में तृतीय व चतुर्थ वर्ग की नौकरियों को 10 वर्षों के लिए स्थानीय निवासियों के लिए आरक्षित कर दिया गया। जो कुछ जिलों में जो खुले रखे गए थे बाहरी दूसरे राज्य के अभ्यर्थियों के लिए दरवाजे, उसको भी 10 साल के लिए बंद कर दिया गया। और जितने भी तृतीय और चतुर्थ वर्ग के पद थे वह सिर्फ और सिर्फ झारखंड के निवासियों के लिए आरक्षित किए गए थे। आगे जो हम लोग देखते हैं कि रघुवर सरकार ने स्थानीय नीति बनाई और अपनों से ही घिर गए थे। उन्होंने जो नियोजन नीति बनाई थी और उसकी जो नियोजन नीति थी उस पर वो एक खुद घिर गए थे। और यहाँ पर जो हम लोग देखते हैं कि वर्ष 2016 में रघुवर दास की सरकार ने राज्य गठन के बाद पहली बार स्थानीय नीति बनाई थी। रघुवर सरकार ने पहली बार स्थानीय नीति बनाई थी। पूर्ववर्ती सरकार की नीतियों पर सवाल उठते रहे। तत्कालीन भाजपा के विधायकों ने भी तय किए गए कट ऑफ डेट पर सवाल उठाए थे। आगे है कि भाजपा के 26 विधायकों ने लिखित रूप से सरकार के सामने आपत्ति जताई थी। और रघुबर सरकार के बाद हेमंत सरकार ने सत्ता संभाली तो पूर्व सरकार की स्थानीय नीति को रद्द कर दिया 21 सितंबर 2020 को। इसके बाद स्थानीय नीति को लेकर झारखंड में राजनीतिक उठापटक होती रही है और सरकारें बदल गई लेकिन नीति नहीं बन पाई है। सरकारें बदल रही है लेकिन नीति नहीं बन पाई है। आगे जो हम लोग देखते हैं कि 2014 में हेमंत सरकार ने बनाया था ड्राफ्ट, स्थानीय नीति नहीं बन पाई। हेमंत सरकार ने 2014 में ही ड्राफ्ट बना लिया था लेकिन अभी तक नियोजन नीति नहीं बनी है। यहाँ जो हम लोग देखते हैं कि वर्ष 2014 में हेमंत सोरेन ने अपनी सरकार में स्थानीय नीति बनाने का प्रयास किया था। उस समय स्थानीय नीति के लिए एक कमेटी बनाई गई थी और डेढ़ वर्ष के कार्यकाल में श्री सोरेन ने प्रयास किया था और सरकार का गठन सरकार का गठन स्थानीय नीति की उठापटक पर ही हुआ था। और आगे जो देखते हैं कि कमेटी ने ड्राफ्ट भी तैयार किया था लेकिन इस पर सर्वसम्मति से राय नहीं बन पाई। जनवरी 2014 को कमेटी का गठन किया गया था और तत्कालीन मंत्री स्वर्गीय राजेंद्र प्रसाद सिंह संयोजक बनाए गए थे। वहीं तत्कालीन तत्कालीन मंत्री गीता श्री उरांव, चंपई सोरेन, सुरेश पासवान, विधायक लोबिन हेम्ब्रम, बंधु तिर्की, विद्युत चरण महतो, डॉक्टर सरफराज अहमद, और संजय सिंह यादव को सदस्य बनाया गया था। तो ये हम लोग जो देख रहे हैं कि रघुबर सरकार और साथ ही साथ हेमंत सरकार के समय में स्थानीय नीति और आपके नियोजन नीति को लेकर के क्या-क्या कदम उठाए गए थे। यहाँ पर और भी देखते हैं कि अर्जुन मुंडा की सरकार ने भी बनाई थी कमेटी। यहाँ पर वर्ष 2011 में जब अर्जुन मुंडा झारखंड के मुख्यमंत्री थे तो उस समय भी नियोजन नीति व स्थानीय नीति को परिभाषित करने के लिए एक समिति का गठन किया गया था। कमेटी ने दूसरे राज्यों की स्थानीय नीति का अध्ययन भी किया था। उस समय कमेटी में वर्तमान मुख्यमंत्री व तत्कालीन उप मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व सुदेश कुमार महतो शामिल थे और कमेटी किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाई, कोई निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाई। और तत्कालीन शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम की कमेटी के सदस्य थे, वे भी सदस्य थे। तो दोस्तों ये जो हम लोग देख रहे हैं आपके स्थानीय नीति और नियोजन नीति को लेकर के ये कुछ कुछ लेटेस्ट अपडेट थे। इसके बाद हम लोग जो देखते हैं कि आपका जो शिक्षक नियुक्ति को लेकर के जो लेटेस्ट अपडेट है वो हम लोग यहाँ पर इसके बाद देखते हैं और इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर जो हम लोग देखते हैं कि शिक्षक नियुक्ति मामले में सरकार से मांगा जवाब। झारखंड के जितने भी बीएड पास अभ्यर्थी हैं और TGT टीचर बनना चाहते हैं उसके लिए ये लेटेस्ट अपडेट है कि जो भी विशेष छात्र हैं, मतलब कि विकलांग है, शिथिलांग है, दिव्यांग हैं, तो उन छात्रों को शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत जो शिक्षा दी जानी है उसके लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं और उनके लिए शिक्षकों के बहाली के लिए पद सृजित किए गए हैं या फिर नहीं, तो यह जवाब झारखंड हाईकोर्ट ने झारखंड की सरकार से मांगा है। तो दोस्तों ये झारखंड के सभी छात्रों, सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों के लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट थे आपके झारखंड के स्टडी 24 झारखंड यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज आपके लिए इस वीडियो में बस इतना ही और इसी तरह के जो भी अपडेट होंगे आपके लिए वो मैं इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाऊंगा। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग इस स्टडी 24 झारखंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें और इसके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करके रख लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम, thank you, फिर मिलेंगे।